दोस्तों, आज हम पार्ले जी बिस्किट और चने से बनाने वाले हैं बहुत ही ख़ास रेसिपी। घर में पड़ी कुछ सामान से बनाएँगे झटपट से, यकीन मानिए सभी को बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने ले लिया है यहाँ पे दो पैकेट पार्ले जी बिस्किट। वही जो पार्ले जी बिस्किट हम खाते हैं और हमारे बच्चे लोग बहुत पसंद से खाते हैं, वही पार्ले जी बिस्किट। अब दोनों बिस्किट को खोल के निकाल लेंगे। आप चाहे तो आप दूसरा बिस्किट भी ले सकते हैं, लेकिन क्रीम वाला बिस्किट नहीं लेना है इस रेसिपी में। अब सभी बिस्किट को निकालने के बाद बिस्किट को इसको तोड़ लेंगे। ये जो आज मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा अलग है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि एक बार आप बना लिए तो आप बार बार बनाना पसंद करेंगे। बहुत आसान तरीका से मैंने बनाया बताया है। अब इस पार्ले जी बिस्कुट को तोड़ने के बाद में मिक्सिंग जार में इसको थोड़ा थोड़ा डाल के इसको पीस लेंगे। तो अभी मैंने आधा बिस्किट डाला है, इसमें कुछ ड्राई फ्रूट डाल देना है, जो भी ड्राई फ्रूट आपके पास है। तो यहाँ पे मैंने काजू लिया है छः और छः बादाम डाला है। अगर आपको और भी ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन थोड़े से ड्राई फ्रूट में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो बारीक इसको पीस के मैंने इस तरह से पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अब इस पाउडर को निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में और बाकी जो बिस्किट बची हुई है उसको भी हम पीस कर तैयार कर लेंगे। तो जो बाकी बिस्किट बची है इसको भी हम मिक्सिंग जार में डाल देंगे सभी बिस्किट को। अब इसमें हम डालेंगे भुना हुआ चना। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी भर के भुना हुआ चना का इस्तेमाल किया है। इसका जो छिलका है, इसका छिलका मैंने हटा दिया है। अगर आप भुने हुए चना का नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप बेसन को भून कर ले सकते हैं। अब इनको भी हम पीस के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, ये भी मैंने पीस लिया है, एकदम बारीक पाउडर बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको मिला लेंगे ताकि जो चना है और बिस्किट का पाउडर है दोनों आपस में मिल जाए। मिलाने के बाद में इसमें हम डालेंगे नारियल का गुरादा। तो यहाँ पे मैंने सात से आठ छोटी चम्मच नारियल का गुरादा लिया है। नारियल की गुरादा की जगह आप नारियल को भी आप ग्रेट करके इसको बारीक बारीक डाल सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को मिलाने के बाद में अब इसको हम रख देते हैं साइड में। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो इसे बनाने के लिए मैंने पैन लिया है, आप चाहे तो कढ़ाई या किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने छः से सात छोटी चम्मच घी का इस्तेमाल किया है। तो इसमें से मैंने चार छोटी चम्मच घी डाल दिया है। घी जैसे ही मेल्ट हो जाए और गर्म हो जाए अच्छा से, अब इसमें हम डाल देंगे जो हम चना का और बिस्किट का पाउडर बनाकर रखे हैं वो डाल देंगे और मीडियम लो टू फ्लेम पे हम इसको भूनेंगे। भूनते समय इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा कि गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं रखना है और मीडियम लो टू फ्लेम पे ही भूनना है। जैसे जैसे इसको भूनते जाएंगे इसका कलर चेंज होती जाएगी और अच्छा खुशबू आना शुरू हो जाएगी। वैसे तो ये भुना हुआ है चना और बिस्किट भुना रहता है तो ज़्यादा इसको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वापस मैंने घी डाल दिया है, जो बाकी घी बची हुई थी चम्मच में वो मैंने डाल दिया है। आप चाहे तो इसमें और भी घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा घी नहीं डाला है, मीडियम ही डाला है ताकि हमारी जो रेसिपी बने काफ़ी स्वादिष्ट और काफ़ी टेस्टी बने। अब इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो कोई भी मिल्क पाउडर आप डाल सकते हैं। अगर आप मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसको हटा भी सकते हैं, लेकिन मिल्क पाउडर डालने से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगी। एकदम जैसे हम पेड़े खाते हैं ना, उस तरह का फ्लेवर आएगी। तो मीडियम लो फ्लेम पे मैंने सात से आठ मिनट तक इसको भून लिया है और इसको तो देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गई है। अब इसमें हम डालेंगे पिसा हुआ चीनी। वैसे तो बिस्किट मीठा है और मिल्क पाउडर भी मैंने डाला है थोड़ा, वो भी थोड़ा मीठा रहता है, तो चीनी आप अपने हिसाब से डालिएगा, जितना आप मीठा खाते हैं उतना मीठा आप कर सकते हैं। चीनी को डालने के बाद इसको अच्छा से चलाते हुए भून लेंगे ताकि हल्का हल्का चीनी भी बेसन में अच्छा से मेल्ट हो जाए। तो देख सकते हैं चीनी भी अच्छे से मिल गई है और इसका कलर भी एकदम चेंज हो गई है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है, भीनी भीनी खुशबू आ रही है। अब गैस को कर देंगे बंद। अब गैस को बंद करने के बाद मैंने एक परात में निकाल लिया है और ये हल्का गरम है, तो ज़्यादा गरम इसको नहीं लेना है, हल्का गरम लेना है। तो देख सकते हैं भी हाथों में ये जल रही है, तो हाथों में अगर जले तो कटोरी की मदद से इसको मसलते हुए इसको मिक्स करना है। इस तरह से आप मसलते हुए मिक्स करेंगे तो ये और ज़्यादा ये मुलायम और सॉफ्ट हो जाएगी और हल्का सा इसमें थिकनेस आ जाएगी।
तीन से चार मिनट तक मैंने अच्छा से मसल लिया है। तो ये देख सकते हैं जैसे लग रहा है कि इसमें घी और मैंने डाला है, लेकिन नहीं फ्रेंड, घी मैंने और नहीं डाला है, ये घी रिलीज किया है। अब इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि बाइंडिंग करने में ये आसानी हो। तो दूध डाल देंगे, हल्का सा ये बाइंडिंग करने में आसानी हो जाएगी। दूध की जगह आप घी भी डाल सकते हैं, लेकिन दूध ज़्यादा अच्छा रहेगी। तो जहाँ तक हो सके आप दूध का ही इस्तेमाल करें। दूध को डालने के बाद इसको अच्छा से इसको मसलते हुए तीन से चार मिनट तक इसको अच्छा से मैश कर लेना है। तो इस तरह से हो जाएगी। तो देख सकते हैं कि ये बिल्कुल रेडी है। तो फ्रेंड, आज हम बनाने वाले हैं पेड़े। तो बिस्किट का पेड़े तो आपने बहुत खाए होंगे, लेकिन एक बार मेरे तरीक़ा से बनाकर खाइए। यकीन मानिए इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना कि बाकी पेड़ा खाना भूल जाएंगे। बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आप बिस्किट का पेड़े खा रहे हैं। तो इस पेड़े को बनाने के लिए मैंने लिया है पेड़ा मेकर मशीन। ये बहुत ही आसानी से अमेज़ोन पे ऑनलाइन मिल जाती है, तो वहाँ पे आप जाके ख़रीद सकते हैं। अगर आपके पास पेड़ा मेकर मशीन नहीं है तो एक तरीका मैं और भी बताऊंगी, उस तरीका से आप पेड़ा बना सकते हैं। अब थोड़ा सा इस तरह से लेंगे, उंगलियों से इस तरह से हाथों से दबाएंगे। आप जितना छोटा बड़ा बनाना चाहते हैं उसके हिसाब से बना सकते हैं। एक प्लेट में रखेंगे, मशीन को इस तरह से दबाएंगे और तीन से चार बार इस तरह से पिच पिच करेंगे, डिप डिप करने के बाद में ये देखिए कितना सुंदर डिजाइन बनकर तैयार हो गई है, है ना आसान तरीका फ्रेंड, और कितना सुंदर लग रहा है। कोई भी नहीं कहेगा कि ये मार्केट से लाया हुआ मिठाई नहीं है, बहुत ही आसान है। तो इस तरह से मैंने बना लिया है, रख देंगे दूसरी प्लेट में। अब दूसरी भी मैंने आपको दिखा दे रही हूँ। तो इस तरह से रखेंगे और ऊपर से मशीन रख के इसको डिप डिप करेंगे, इस तरह से दबाएंगे दो से तीन बार, उसके बाद बनकर तैयार हो जाएगी। अब इस तरह से दबाएंगे पेज को और निकल के तैयार हो जाएगी। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में और खाने में इतनी स्वादिष्ट लगती है कि पूछिए मत। अब दूसरी तरीका मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। अगर आपके पास पेड़ा मेकर मशीन नहीं है तो हाथों से इस तरह से आप पेड़ा बनाकर तैयार कर सकते हैं। अक्सर हम होटल में जाते हैं पेड़ा खरीदने के लिए या कहीं दुकान पे जाते हैं तो हमें इस तरह से पेड़ा मिलती है। तो आप इस तरीक़ा से पेड़ा बना सकते हैं अगर आपके घर में मशीन मेकर नहीं है तो। दोनों का टेस्ट बिल्कुल एक ही जैसा आएगी, सिर्फ डिज़ाइन अलग-अलग रहेगी। तो चलिए इसको भी बना लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड, हमारी जो बिस्किट का पेड़ा है बनकर तैयार हो गई है। अभी त्यौहार आ रहा है तो रक्षाबंधन पे अपने भाई के लिए ये मिठाई ज़रूर से बनाकर खिलाइए। सस्ते में और बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। और एक मैं आप लोग को तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ, देख सकते हैं कोई भी नहीं कहेगा कि ये बिस्किट और चने से बना हुआ मिठाई है। बहुत ही लाजवाब लगती है, क्योंकि इसमें मैंने नारियल का बुरादा, थोड़ा ड्राई फ्रूट डाला है और थोड़ा सा इसमें मिल्क पाउडर डाला है। इसके वजह से इसमें बिस्किट का फ्लेवर बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो आप लोग भी ज़रूर ज़रूर से ट्राई करिए। अगर आज की रेसिपी आप लोग को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सपोर्ट ज़रूर से करिए।
आज Baijannti Ki Rasoi में बनने जा रही है Katori chaat. बहुत आसान तरीका से ना तो हम आटा गूँथेंगे और ना आटा बेलेंगे, झटपट से बन जाएगी एक Katori chaat. अक्सर हम मसाला तो बना लेते हैं बहुत आसानी से, लेकिन जिसमें हम मसाला भरते हैं वो कटोरी नहीं बना पाते हैं, बहुत सारी दिक्कतें आती हैं। तो आज मैं बहुत आसान सी तरीका लेकर आई हूँ। आपकी कटोरी बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगी, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। Katori chaat बनाने के लिए सबसे पहले हमें बनाना है कटोरी। तो कटोरी बनाने के लिए मैं ली हूँ एक कटोरी भर के मैदा। इसी के साथ मैं लूँगी आधा कटोरी अरारोट। ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है अरारोट, कहीं कहीं इसको तिरखुल बोलते हैं, कॉर्नफ्लावर बोलते हैं। तो आधा कप लेना है। इसी के साथ मैं डाल दूँगी थोड़ा सा नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा ही डालना है। नमक, अरारोट और मैदा को अच्छा से मिला लेना है चम्मच की मदद से। इस तरह से मिलाने के बाद एक मिक्सी जार में सभी पाउडर को डाल देना है आटा को। तो आज ना हम आटा गूँथेंगे और ना तो हम बेलेंगे, बहुत आसान तरीका से हम बनाने वाले हैं। तो हमारी कटोरिया बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। तो पानी थोड़ा ही पहले डालना है। थोड़ा पानी डालने के बाद इसको हम पीस लेंगे। तो मिक्सर को धीरे धीरे घुमाते हुए पीसना है। वापस हम फिर से पानी डाल देंगे। तो एक ही बार पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस तरह से पीस के पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर हमें बाद में पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो पानी बाद में हम डाल सकते हैं। तो इस तरह से पेस्ट पीस के तैयार कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितनी गाढ़ी है, इतनी गाढ़ी पेस्ट पीस के तैयार कर लेना है। अब इसमें कुछ भी नहीं मिलाना है, बस इस तरह से पीसना है। तो चम्मच से मैं दिखा दे रही हूँ कलछुल से। तो देख सकते हैं कि मोटा लेयर आ रही है। ये दोनों बीच का जो लाइन है ना, दोनों आपस में सटे ना, इस तरह से एक लाइन खींचना है कलछुल में।
तो अगर पेस्ट दोनों सट नहीं रही है तो एकदम अच्छा ये पेस्ट बनकर तैयार हुई है। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो गैस पे मैं रख दी हूँ तेल गरम होने के लिए हाई फ्लेम पे। तो आप कढ़ाई में बनाए, पैन में बनाए, किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैं कटोरी का यूज की हूँ, आप चाहे तो कलछुल में भी बना सकते हैं। अब इन कटोरियों को हम डाल देंगे तेल में गरम होने के लिए कटोरी, ताकि पूरी तरह से कटोरी गरम हो जाए। जब कटोरी अच्छा से हीट हो जाएगी, गरम हो जाएगी, तो हमारी जो कटोरियाँ बनेगी ना बहुत ही अच्छा बनेगी। हल्का हल्का इसको दबा देंगे तो अच्छा से तेल ऊपर भी लग जाए। और कटोरी देख सकते हैं पूरी तरह से ये गर्म हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे कटोरी को तेल में से। तेल पूरी तरह से गर्म होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो दोनों कटोरियों को इस तरह से निकाल लेनी है। अब इस समय कर देना है गैस का फ्लेम मीडियम। अब कटोरी को पोंछ लेना है तेल को कॉटन कपड़ा से। अब पेस्ट को लेना है, उस पेस्ट में कटोरी को इस तरह से डुबोना है तो छन की आवाज़ आएगी, क्योंकि गर्म है कटोरी तो डुबोने से छन की आवाज़ आएगी। तो समझिए कि हमारी जो कटोरी है पूरी तरह से अच्छे से गर्म हुई है। अब इस कटोरी को डाल देंगे किसी भी पकड़ की मदद से या चिमटे की मदद से। कटोरी को तेल में डाल देंगे इस तरह से। अब इसको हम करेंगे फ्राई मीडियम लो फ्लेम पे। गैस का फ्लेम इस समय मीडियम लो ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं रखना है, बीच में ही रखना है। अब इस तरह से हम कटोरी को अच्छा से फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद देख सकते हैं इसको उठा के निकाल लेंगे तो देख सकते हैं कितना अच्छा कटोरी बनके तैयार हो गई है। अब हल्का सा इसको हम सुनहरा कर लेंगे, क्रिस्पी कर लेंगे। बस इस तरह से तेल में से छान के निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं कटोरी कितनी अच्छी बनके तैयार हुई है, एकदम पतली सी क्रिस्पी सी। इसी तरह से हम दूसरी भी कटोरी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस बार मैं दो कटोरियाँ बनाने वाली हूँ, डालने वाली हूँ। आप जितना तेल डालें हैं कढ़ाई में उसके हिसाब से कटोरियाँ आप डाल सकते हैं। दो कटोरी, तीन कटोरी, चार कटोरी, जितना तेल है कढ़ाई में उसके हिसाब से आप कटोरियाँ डाल सकते हैं। तो दूसरी कटोरी को भी हम हल्का सा पोंछ लिए हैं। पोंछने के बाद पेस्ट में इस तरह से डुबोएंगे, इसके बाद में तेल में डाल देंगे। आप कितना बड़ा कटोरियाँ बनाना चाहते हैं आपके ऊपर है। आप चाहे तो छोटा भी कटोरी बना सकते हैं, बड़ा कटोरी बना सकते हैं। आप जितना बड़ा कटोरी ले रहे हैं उसके साइज़ से आप बना सकते हैं। इस तरह से आप कलछुल से भी बना सकते हैं। इस तरह से सारी कटोरियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो है ना फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार कटोरियाँ बनाना। तो ज़रूर से ट्राई करिए, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बहुत क्रिस्पी बनती है। अब गैस बंद कर दी हूँ मैं। अब इसके लिए हम मसाला बनाकर तैयार कर लेते हैं। मसाला के लिए मैं ली हूँ आलू चार से पाँच, उबाल के मैं पहले से रख दी थी। आलू ठंडी हो गई है, एक बाउल में तोड़ के रख दिए हैं। और इसी के साथ मैं ली हूँ चना। तो चना को मैं पहले से उबाल ली थी, काला वाला चना है। आप चाहे तो सफ़ेद वाला चना भी ले सकते हैं या मटर भी ले सकते हैं सफ़ेद वाला। अब इसी के साथ हरा मिर्च में डाल दी हूँ काट के, और प्याज बारीक कटा हुआ डाल देंगे अगर आपको प्याज पसंद है, खाते हैं तो। और धनिया की पत्ती डाल देंगे बहुत सारी। बहुत चटपटा मसाला ये बनकर तैयार हो रही है फ्रेंड। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो आधी टीस्पून में काला नमक डाल रही हूँ, आधी टीस्पून डालूंगी सादा नमक। तो दोनों तरह की नमक मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे काफ़ी ज़्यादा चटपटा बनेगा और टेस्टी बनेगा। इसी के साथ मैं ली हूँ चाट मसाला आधी छोटी चम्मच। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आमचूर पाउडर या नींबू का रस डाल सकते हैं। थोड़ी सी पका हुआ टमाटर बारीक कटा हुआ। अब इन सब चीज़ों को डालने के बाद अच्छा से मिला लेंगे मसाला को। ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनती है मसाला फ्रेंड, बहुत आसान भी है ये बनाना, ना तो इसको छौंकना पड़ेगा ना तो इसको पकाना पड़ेगा, बहुत आसान तरीका से है। ये मैं पुदीना, धनिया और लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, नमक और इमली डाल के चटनी पीस के तैयार कर ली हूँ। ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है, चटपटी लगती है। तो एक चम्मच में चटनी भी डाल दी हूँ। अब फीलिंग बनकर तैयार हो गई है। अब चलिए कटोरी के पास। तो देख सकते हैं फ्रेंड, सारी कटोरियाँ हमारी बनके तैयार हो गई है। पाँच मिनट भी नहीं लगा होगा इन कटोरियों को बनाने के लिए। तो देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी बनी है और बहुत ही ज़्यादा ये खस्ता बनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा ज़्यादा। इस कटोरी को आप महीनों तक स्टोर करके रख के खा सकते हैं। किसी भी पन्नी में इसको पैक करके रख दीजिए। जब चटपटा खाने का मन करे तो इन कटोरियों को उठाइए और मसाला तैयार कर लीजिए, आलू का या किसी भी चीज़ का मसाला तैयार कर लीजिए। इस तरह से कटोरिया चाट बनाकर तैयार कर लीजिए। काफ़ी आसान है फ्रेंड ये बनाना। शायद आज से पहले आप सभी ने ट्राई भी किया होगा। अगर ट्राई किया है इस तरीका से तो कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। लेकिन बहुत ही आसान है फ्रेंड बनाना, तो ज़रूर से बनाइएगा। अब इन कटोरियों में हम डाल देंगे मसाला जो आलू का हम बना के रखे हैं। काफ़ी ज़्यादा ये चटपटा है। इसी के साथ मैं ली हूँ दही। तो दही में मैं चीनी डाल के पहले से रख दी थी मिला के, तो ये मीठी दही है। मीठा दही से काफ़ी ज़्यादा ये टेस्टी लगती है कटोरिया खाने में। अगर दही ना पड़े तो उतना टेस्टी खाने में नहीं लगती है कटोरिया चाट। तो दही हम मैं उसमें डाल दी हूँ दो दो तीन तीन चम्मच, जितना आपको पसंद है दही डाल सकते हैं। अब इसी के साथ इसमें जाएगी मूंगफली का दाना। तो ये मैं मूंगफली का दाना भून के रखी थी
मूंगफली का दाना डाल दूँगी और थोड़ी थोड़ी चटनी डाल देना है इसमें। ये खट्टी मीठी चटनी है, पुदीना की, धनिया की पत्ती की, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है। और टमाटो केचप डाल देंगे। अगर आपके पास टमाटो केचप नहीं है तो आप मीठा चटनी भी डाल सकते हैं, लेकिन टमाटो केचप सबके घरों में रहती है, इसलिए बहुत आसान सी तरीका से मैं बना रही हूँ ताकि सबके घरों में आसानी से मिल जाए। प्याज डाल देंगे, चाट मसाला डाल देंगे। ज़्यादा चाट मसाला नहीं डालना है, पहले भी मैं डाली हूँ चाट मसाला। धनिया डाल देंगे भुना हुआ और जीरा पाउडर डाल देंगे भुना हुआ। काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है फ्रेंड, मेरे तो मुंह में पानी आ रही है। मैं जल्दी जल्दी फटाक फटाक से इसको बनाकर मैं खाने जा रही हूँ, क्योंकि मुझे बहुत तेज़ से भूख लगी है इस कटोरी को देख के। टमाटो डाल देंगे पका हुआ, बारीक कटा हुआ। अब इसके ऊपर फिर से दही डाल देंगे ताकि और काफ़ी ये चटपटा बन जाए और टेस्टी बन जाए। अब इसके ऊपर मैं डाल दी हूँ, एक कटोरी था तो उसको मैं तोड़ के रख दी थी, तो कटोरी के ऊपर मैं डाल दी हूँ। और यहाँ पे मैं डालने वाली हूँ सेव नमकीन। अगर आपके पास सेव नमकीन नहीं है तो आपके पास जो भी नमकीन है वो डाल के बना सकते हैं, भुजिया नमकीन, जो भी नमकीन है। मार्केट में बहुत आसानी से बहुत तरह की नमकीन मिल जाती है दुकानों पे, तो वो नमकीन आप डाल सकते हैं। इसके ऊपर फिर से मूंगफली का दाना डाल देंगे कि देखने में भी सुंदर लग जाए और खाने में भी बहुत सुंदर लगती है। थोड़ी थोड़ी प्याज डाल देंगे और धनिया की पत्ती डाल देंगे गार्निश के लिए। अब इसके ऊपर टमाटर डाल देंगे, टमाटर ज़्यादा नहीं डालना है, टमाटो केचप डाल देंगे हल्का हल्का थोड़ी थोड़ी करके। और कुटा हुआ लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना है तो। लीजिए फ्रेंड, Katori chaat बनकर तैयार हो गई है। और जिस तरीक़ा से हमने Katori chaat बनाई है, इस तरीक़ा से आप एक बार ज़रूर से बनाइएगा, खाकर मज़ा ही आ जाएगा। और ख़ास बात यह है कि हमने ना तो आटा गूँथा है और ना तो आटा बेला है। इस तरीक़ा से आप ज़रूर से बनाइएगा, बहुत आसान तरीका है Katori chaat बनाने के लिए। मैं तोड़ के भी दिखा दे रही हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है। अब तो मैं खाने जा रही हूँ क्योंकि मुझसे रहा नहीं जा रहा है, मुँह में मेरी पानी आ रही है। तो फ्रेंड, इस कटोरी को बनाकर आप 10 से 15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, ऐसे की ऐसे खस्ता क्रिस्पी बनी रहे।
सुबह सुबह नाश्ते में अगर गर्मा गर्म कुरकुरी रस से भरी इमरती मिल जाए तो क्या कहना है। तो आज फ्रेंड मैं आप सबके लिए लेकर के आई हूँ इमरती की इतनी आसान सी रेसिपी कि वीडियो देखने के बाद आपसे कंट्रोल ही नहीं होगा बिना बनाए, और झटपट से बनाकर तैयार कर सकते हैं बिना दही, बिना इनो, बिना सोडा के। और साथ में मैं ट्रिक भी बताऊंगी जिससे आपकी इमरती बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लाजवाब बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, इमरती बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है मूंग दाल। तो यहाँ पे मैंने लिया है बिना छिलके वाली मूंग दाल आधा कप,
आप चाहे तो छिलका वाली मूंग दाल इस तरह से आप ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा भिगोने के बाद में इसका छिलका हटा दीजिएगा। इसका जो छिलका है ना, बिल्कुल भी इमरती में नहीं इस्तेमाल करना है। चलिए अब इसमें पानी डाल देते हैं और दो से तीन घंटा के लिए भिगोने के लिए इसको छोड़ देते हैं, ताकि ये जो दाल है अच्छा से फूल जाए। तो इस तरह से मिला देना है ताकि दाल पानी में अच्छा से मिल जाए। और मिलाने के बाद में अब इसको रख देते हैं, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे तीन घंटा हो गई है और दाल बहुत अच्छा से देख सकते हैं फूल गई है। अब इस तरह से दाल को फुलाने के बाद में अब इसको हाथों से मसल लेंगे ताकि जो भी दाल में स्टार्च है निकल जाए। अब इसको दो से तीन पानी तक अच्छा से धो लेना है दाल को। उसके बाद हम इसको पीसेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को धो लिया है अच्छा से और एक मिक्सी जार में थोड़ा थोड़ा दाल डालकर इसको पीसेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी और इसको बारीक पीसना है। तो फ्रेंड, इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा कि इस पेस्ट को ना बहुत बारीक पीसना है। पानी थोड़ा आप ज़्यादा भी डाल देंगे, कोई बात नहीं है। आगे मैं ट्रिक भी बताऊंगी। अगर पानी ज़्यादा हो जाएगी तो एक चीज़ डाल दीजिएगा, जिससे आपकी इमरती बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और बहुत ही अच्छा बनेगी। अब ढककर इसको हम रख देते हैं पाँच मिनट के लिए, तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी चीनी लिया है। ये लगभग में चार से पाँच ग्राम के लगभग में होगी और इसमें डाल देंगे दो कटोरी पानी। तो चाशनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा बना सकते हैं, जितना आप इमरती बना रहे हैं। तो मैं तीन किलो के लगभग में इमरती बना रही हूँ फ्रेंड। तो एक कटोरी भर के मैंने चीनी लिया है और चीनी को अच्छा से पकाएंगे तो तीन से चार मिनट तक चीनी अच्छे से पक गई है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा इसमें कलर फ्रूट डाल दिया है। जैसे होटलों में डालते हैं, इमरती बनाते हैं ना, उस तरीक़ा से मैं बनाने वाली हूँ। काफ़ी अच्छा टेस्ट आती है और कलर भी बहुत ही अच्छा आती है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा दूध। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार छोटी चम्मच दूध लिया है। आप सोच रहे होंगे कि आज वैजयंती क्या डाल रही है, दूध क्यों डाल रही है चाशनी में। तो फ्रेंड, मेरी दादी और मेरी मम्मी थी ना, जब चाशनी बनाती थी कोई चीज़ बनाने के लिए तो उसमें थोड़ा दूध डालती थी। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि चीनी हल्का कचड़ा होता है ना, तो उसमें का जो कचड़ा रहती है पूरी तरह से निकल जाती है, साफ़ हो जाती है। और ये जो चीनी मैंने लिया था पूरी तरह से साफ़ थी, इसलिए कचड़ा नहीं निकली। इसमें मैंने एक इलायची तोड़कर डाल दिया है और अच्छा से इसको चार से पाँच मिनट तक पका लिया है। तो देख सकते हैं चाशनी पूरी तरह से गाढ़ी हो गई है और चिपचिपी हो गई है। तार बिल्कुल भी नहीं बनाना है, बस चाशनी गाढ़ी हो जाए उसके बाद ढककर इसको रख देना है। अब यहाँ पर जो मैंने पेस्ट को पीस कर रखा था तो अब इसको हम फेंट लेंगे। तो फ्रेंड, अगर आप चाशनी आपके पास है या पहले से आप बनाए हुए हैं तो इसको रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तुरंत पीस कर आप बना सकते हैं।
अब एक तरफ ही इसको घुमाते हुए हाथों से फेंटेंगे। तो फ्रेंड जितना अच्छा से हाथों से फेंटा जाती है ना, उतना अच्छा चम्मच से नहीं फेंटाती है। तो ध्यान रखिएगा कि हाथों से इसको फेंटे। हाथों से जब अच्छे से इसको फेंट लेंगे तो ये पूरी तरह से हल्का हो जाएगी और फूल जाएगी। अब पानी में मैं डालकर आप लोग को चेक कराती हूँ। तो देख सकते हैं पानी में ऊपर की तरफ तैर रही है। तो ये जो पेस्ट है ना, बिल्कुल बनाने के लिए रेडी है। इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो आपकी इमरती बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, बहुत ही ज़्यादा फूली फूली कुरकुरी बनकर तैयार होगी। ये हमारी पहली ट्रिक है, ज़रूर से अपनाइएगा, आपकी इमरती बहुत ही अच्छा बनेगी। थोड़ा सा पेस्ट को मैंने निकाल दिया है क्योंकि इसे मैं बनाने वाली हूँ सब्जी। अगर मैं पूरा पेस्ट को इस्तेमाल करूँगी तो बहुत सारी इमरतियाँ बनकर तैयार होगी फ्रेंड, इसलिए मैंने थोड़ा निकाल दिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा कलर फ्रूट। अक्सर ढाबा में बनती है या होटलों में बनती है, दुकानों में बनती है इमरती, तो वो लोग कलर फ्रूट डालते हैं। इसके वजह से इमरती का कलर बिल्कुल चेंज हो जाती है। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। आप नहीं डालेंगे तो वो भी गोल्डन लाइट कलर आएगा, इमरती आपकी बहुत ही अच्छी बनेगी। मिला लिए हैं हमने। तो यहाँ पे इमरती बनाने के लिए मैंने खाली बोतल का इस्तेमाल किया है। आपके पास जो भी बोतल है आप ले सकते हैं, लेकिन बोतल अच्छा से दबना चाहिए। उसमें मैंने छोटा सा होल कर दिया है। अब इस पेस्ट को हम बोतल में भरेंगे चम्मच की मदद से या आप पाइपिंग बैग या थैली की मदद से आप भर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास पाइपिंग बैग नहीं होता है तो हम समझ नहीं पाते किस चीज़ से भरें। तो इस तरह का से आप चम्मच से भी भर सकते हैं। अगर आप जो बोतल ले रहे हैं पतला मुंह का है तो आप किसी थैली से, दूध की थैली से या नमक की थैली से भी भर सकते हैं बहुत आसानी से। तो इस तरीक़ा से मैंने भर लिया है। तो आज मैं दो तरीक़ा से बनाने वाली हूँ इमरती, और दोनों बहुत आसान तरीका है, झटपट से बना सकते हैं। बोतल को अच्छा से इसको टाइट बंद कर देंगे। अब चलते हैं हम पाइपिंग बैग में भी भर लेते हैं। तो फ्रेंड आज मैं दोनों तरीक़ा से बनाने वाली हूँ, आप दोनों तरीक़ा से आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है तो आप दूध की थैली, नमक की थैली या कपड़े की जो थैली आती है ना, उससे भी बना सकते हैं इमरती। लेकिन इमरती बनेगी आपकी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और कुरकुरी। बस इस बातों का आप लोग फॉलो करिएगा, जो जो मैं बातें आप लोग को बता रही हूँ और जिस तरीक़ा से मैं बना रही हूँ बिल्कुल वही चीज़ें आप लोग फॉलो करिएगा, आपकी इमरती बहुत ही अच्छा बनेगी। अब क्या करेंगे, रबड़ बैंड से या किसी धागा से इसको अच्छा से टाइट बंद कर देंगे ताकि ऊपर की तरफ पेस्ट बिल्कुल भी ना निकले। अब बिल्कुल रेडी है बनाने के लिए। अब इसको हम चेक कर लेते हैं, इसको कट कटिंग करके आप कितना मोटा कितना पतला बना सकते हैं या आपको पसंद है आप उतना मोटा उतना पतला आप कटिंग कर लीजिए।
लेकिन ज़्यादा मोटा मत कटिंग करिएगा क्योंकि बहुत अच्छा से ये फूलती है तो ये बहुत मोटा कटिंग कर देंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा मोटा मोटा बनेगी। यहाँ पर पैन में मैंने बहुत अच्छा से तेल को गरम कर लिया है। आप चाहे घी या तेल में बना सकते हैं तो यहाँ पे मैंने तेल का इस्तेमाल किया है। तेल को अच्छा से गरम करने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देना है। मीडियम लो फ्लेम पे इस तरह से जलेबी को बनाना है, यानी इमरती को बनाना है। अगर गैस का फ्लेम आप हाई रखेंगे तो आपकी इमरती बनाते समय इधर उधर इधर उधर डोलेगी तो शेप बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगी। तो फ्रेंड, जब इस तरीक़ा से आप बनाएँगे तो आपका हाथ जब बैठ जाएगा ना तो बहुत ही सुंदर सुंदर इमरतियाँ बनकर तैयार होगी। अक्सर होटल वाले भी इमरती बनाते हैं ना तो उनका हाथ भी गड़बड़ा जाता है तो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। तो हम लोग तो कभी बनाते भी नहीं हैं, कभी काल बनाते हैं फ्रेंड तो हम लोग से भी बिगड़ जाती है तो ऐसा कुछ भी नहीं है। आपकी इमरती बनेगी लेकिन बहुत कुरकुरा और बहुत ही ज़्यादा रसीला, स्वादिष्ट बनेगी। इमरती कैसा भी रहे, टेढ़ा मेढ़ा रहे, कुछ भी रहे, इमरती तो इमरती होती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, ठीक है ना। अब इमरती को उलटते पलटते इसको कुरकुरा होने तक पका लेंगे। तो आप लोग का एक ट्रिक मैं और बता रही हूँ, इमरती जब आप बनाएंगे तो पैन में बहुत ज़्यादा तेल मत डालिएगा, थोड़ा ही तेल डालिएगा ताकि इमरती आपकी बहुत ही अच्छा बने। बहुत ज़्यादा तेल डाल देंगे ना तो इमरती ऊपर की तरफ इधर उधर इधर उधर दौड़ेगी तो आप अच्छा से नहीं बना पाएंगे। चाशनी में मैंने इमरती को इस तरह से डुबो दिया है गरम गरम और चाशनी को मैंने बड़े से बाउल में निकाल लिया है इस तरह से। तो चलिए अब दूसरा भी इमरती हम बनाकर तैयार कर लेते हैं। जैसे ही चाशनी में अच्छा से भीग जाएगी, दो से तीन मिनट के बाद चाशनी में से हम निकाल के प्लेट में रख लेंगे और इस तरीक़ा से घुमाते हुए इमरती को बना लेंगे। तो है ना फ्रेंड, बहुत आसान तरीका, तो झटपट से आप भी इमरती आप अपने घर पे बना सकते हैं। अभी तो बहुत सारी त्यौहार भी आ रही है, तो आप बाज़ार से बिल्कुल भी मत मंगाना। इस तरीक़ा से आप अपने घर में इमरती ज़रूर से बनाइएगा, बहुत कुरकुरा और स्वादिष्ट इमरती बनती है, बहुत ही रसीला बनती है, रस से एकदम भरी होती है। अब हम चलते हैं दूसरी तरीका भी बता देते हैं आप लोग को। तो मैंने पेन को थोड़ा तिरछा कर लिया है। अगर आप तेल ज़्यादा ले रहे हैं तो पेन तिरछा करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब जाली वाली छलनी लेंगे, इसके ऊपर इस तरीक़ा से बनाएंगे। तो फ्रेंड कभी-कभी ऐसा होता है कि तेल में हम डालते हैं तो इधर-उधर घूमती रहती है, इमरती हो या जलेबी हो, तो अच्छा शेप में नहीं आती है, गोल शेप में। तो इस तरीक़ा से आप झटपट से आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। कोई भी बना सकता है, इतना आसान है इमरती बनाना। तो आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है।
तो फ्रेंड, इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो आपकी इमरती बहुत ही कुरकुरी फूली फूली बनकर तैयार होगी। ये देखिए, और एक बात का आप लोग का मैं याद भी दिला दे रही हूँ साथ में कि आज की इमरती की रेसिपी आप लोग को कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। और जो फ्रेंड फेसबुक पेज पे देख रहे हैं, फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर से करिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक तुरंत का तुरंत वो वीडियो पहुँच जाए। मुझे फ्रेंड इमरती कुरकुरा पसंद देती है, इसलिए मैंने इसको कुरकुरा कर लिया है। अगर आपको थोड़ा नरम पसंद है तो ज़्यादा कुरकुरा मत करिएगा। अब इसको चाशनी में डुबो देंगे और दो से तीन मिनट के बाद निकाल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड, मूंग दाल का इमरती बनकर तैयार हो गई है, एकदम रसीला रस से भरी हुई और खाने में इतना कुरकुरा है ना कि पूछिए मत। जैसे हम बाज़ार से लाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमारी इमरती बनकर तैयार हुई है। और एक कप दाल से कितनी सारी इमरतियाँ बनकर तैयार हो गई है, उसमें से मैंने थोड़ा सा निकाल भी दिया था। तो देख सकते हैं कितना रसीली एकदम रस से भरी इमरती बनकर तैयार हो गई है। तो है ना बनाना कितना आसान, तो आप लोग भी ज़रूर से ट्राई करिएगा फ्रेंड, कोई भी बना लेगा, इतना आसान तरीका है। तो ज़रूर से ट्राई।
shimla मिर्च आप सभी ने बहुत बार बहुत तरीका से बनाई होगी, लेकिन आज मैं जिस तरीका से shimla mirch ki nayi recipe लेकर के आई हूँ, मैं गारंटी से कह सकती हूँ फ्रेंड, ऐसी यूनिक सी रेसिपी ना तो आपने आज से पहले कभी देखी होगी ना कभी खाई होगी। अंगुलियाँ की आप प्लेट को चाट जाएंगे और बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले लेना है शिमला मिर्च। यहाँ पर मैंने तीन शिमला मिर्च लिया है और अच्छे से धो लेना है। गैस पे मैंने कढ़ाई रखा है, उसमें मैंने डाला है आधा लीटर पानी। पानी को गर्म कर लेंगे हाई गैस का फ्लेम करके, और जैसे ही पानी गर्म हो जाए शिमला मिर्च को पानी में डाल देंगे। शिमला मिर्च को पानी में डालने के बाद में यहाँ पर हम कुछ सब्जियाँ डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने हरा मटर लिया है, तो छिलका सहित मैंने लिया है। हरा मटर को आप अच्छा से देख लीजिएगा, कीड़े ना रहे, अच्छा से मतलब उसको चेक कर लीजिएगा ताकि कीड़े ना रहे। और उसमें डाल देना है छोटे-छोटे आलू। आलू बहुत बड़ा नहीं डालना है, आलू छोटा डालेंगे तो शिमला मिर्च के साथ में आलू भी अच्छे से पक जाएगी। इसमें डाल देना है थोड़ा सा नमक। नमक डालने से आलू बहुत अच्छा से और बहुत जल्दी से पक जाएगी। गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देना है और पकने के लिए इसको छोड़ देना है।
तो सबसे पहले नमक को अच्छा से सब्जियों में मिला देंगे। और एक बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा, अगर आप बड़े साइज़ का आलू ले रहे हैं तो उसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिएगा। अगर छोटे हैं तो छोटे छोटे आप खड़ा भी ले सकते हैं। बस इसको पाँच से छः मिनट तक उबाल लेंगे पानी में। छः मिनट का समय हो गया फ्रेंड, अब हम चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं जो मटर है छिलके में थी, उसका जो दाना है ना बिल्कुल अलग हो गई है और शिमला मिर्च भी अच्छे से पक गई है और साथ में आलू भी अच्छे से पक गई है। क्योंकि जब आलू आप छोटे साइज़ में लेंगे तो शिमला मिर्च के साथ में आलू भी अच्छे से पक जाएगी। अगर बड़े साइज़ में है तो काट कर लीजिएगा। गैस का फ्लेम बंद करेंगे और सभी चीज़ों को निकाल लेंगे। ठंडी होने के बाद में अब जो हरा मटर है ना, उसका जो छिलका है निकाल देंगे। आधा तो हरा मटर का छिलका तो पहले से पानी में ही निकल गई थी और आधा जो बचा हुआ है उसको हम निकाल लेंगे। ये जो रेसिपी है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। अक्सर मैं जब अपने घर में बनाती हूँ ना, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो मैंने सोचा कि ये रेसिपी आप लोग के साथ में भी शेयर कर दूँ, ताकि आप लोग भी इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर से ट्राई करें, खाएँ और सबको खिलाए। तो यहाँ पर मैंने हरा मटर को छील लिया है, साथ में आलू का भी छिलका निकाल देंगे तो बहुत जल्दी निकल जाती है फ्रेंड। नया आलू है, आपके पास जो भी आलू है नया पुराना ले सकते हैं और सभी आलू को छिलका निकाल देंगे। तो लीजिए फ्रेंड, सभी आलू का छिलका मैंने निकाल दिया है। साथ में ये जो शिमला मिर्च है ना, इसको भी हम काट कर लेंगे। तो फ़िलहाल अभी आलू को मैंने छील लिया है और ये जो शिमला मिर्च है, चाकू की मदद से इसको हम कट कर लेंगे और इसका जो बीज है ना, बीज का, उसको हटा देंगे। तो छोटे बड़े टुकड़ों में आप कैसा भी इसको काट लीजिए। शिमला मिर्च को साथ में उबालने से फ्रेंड, शिमला मिर्च जो है ना कच्चा बिल्कुल भी नहीं रहेगी और साथ में जब हम मिक्स करेंगे ना तो अच्छा से ये मिक्स हो जाएगी। इसलिए शिमला मिर्च को उबाल कर लेना है। इसका जो टेस्ट है ना शिमला मिर्च का बहुत ही अच्छा आती है उबालने से। इस तरह से सभी शिमला मिर्च को काट कर ले लेना है और अभी हम दूसरे बर्तन में इसको निकाल लेते हैं, बड़े बर्तन में। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं दूसरे बर्तन में। तो मैंने दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अब इन सब चीज़ों को मैश करेंगे। तो आप चाहे तो कलछुल की मदद से, हाथों की मदद से या पाव भाजी मैशर से इस तरह से आप दबाते हुए मैश कर लीजिए। बहुत ज़्यादा इसको बारीक नहीं करना है। इस तरह से मैश करने से थोड़ा थोड़ा ये खड़ा रहेगी और थोड़ा थोड़ा ये मैश हो जाएगी। इससे क्या होती है ना फ्रेंड, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आती है। तो सभी चीज़ों को अच्छा से मैश कर लेना है। तो देख सकते हैं आलू, मटर, शिमला मिर्च सभी चीज़ें अच्छा से मैश हो गई है। आप हाथों से भी कर सकते हैं या तो कलछुल से भी कर सकते हैं या चम्मच से भी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। अगर प्याज खाते हैं तो ले सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। साथ में डालेंगे चाट मसाला।
साथ में डाल देंगे आधी टीस्पून हल्दी का पाउडर, कुटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर तीखा के लिए डाल देंगे। साथ में डालेंगे अब इसमें थोड़ा सा भुना हुआ जीरे का पाउडर। साथ में डाल देंगे इसमें पाव भाजी मसाला। अगर आप पाव भाजी मसाला नहीं डालना चाहते हैं तो नॉर्मल आपके घर में जो मसाला है ले सकते हैं, धनिया का पाउडर, गरम मसाला डाल सकते हैं। साथ में नमक डाल देंगे और सभी मसाला को अच्छा से मिला लेंगे। इसका जो फ्लेवर है, टेस्ट है, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनती है फ्रेंड, बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। बहुत ज़्यादा मसाला भी नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा इसमें मतलब मेहनत भी नहीं है। सभी मसाला को अच्छा से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में आप छोटा-छोटा इसको कटलेट का शेप देंगे। जिस तरह से हम पकौड़ियाँ बनाते हैं टिकिया आलू का, उसी तरह से बना करके इसको तैयार कर लेना है। तो थोड़ा-थोड़ा मसाला लेंगे, उंगलियों से दबाते हुए इस तरह से चपटा करेंगे और चपटा करके इसको बना लेंगे। आप चाहे तो गोल गोल शेप में भी बना सकते हैं, आपको कैसा पसंद है उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। मैंने बनाया है थोड़ा इसको चपटे चपटे में शेप दिया है, देखने में भी बहुत अच्छा लगता है, खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, जल्दी ये पक भी जाता है। तो इस तरह से सभी नाश्ता को पहले बनाकर रख लेना है ताकि बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान रहे। अब हम बना लेते हैं बेसन का घोल। तो यहाँ पर मैंने बड़े चम्मच से दो चम्मच बेसन लिया है, दो चम्मच गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो सिर्फ गेहूं का आटा में भी बना सकते हैं या तो सिर्फ बेसन में भी बना सकते हैं, लेकिन दोनों मिलाकर बनाइएगा, बहुत हेल्दी और बहुत स्वादिष्ट बनती है। साथ में डाल देना है हरा धनिया की पत्ती और आधी टीस्पून हल्दी का पाउडर डाल देना है। तीखा के लिए डाल देना है लाल मिर्च का पाउडर, साथ में डालना है स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको घोलेंगे। पहले बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए घोलेंगे तो अच्छा से ये घोल बनकर तैयार हो जाएगी। और एक ही बार ज़्यादा पानी डाल देंगे तो गुठलियाँ पड़ जाएगी या तो बहुत ज़्यादा पानी हो जाएगी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए गाढ़ा सा इसको घोल बनाकर तैयार करना है। तो फ्रेंड आप नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा, क्योंकि नमक हमने मसाला में भी डाला है और इसमें भी डाला है, तो नमक आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। तो पेस्ट को मैंने अच्छा से फेंट लिया है दो मिनट तक, तो देख सकते हैं गाढ़ा सा पेस्ट बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो एक वड़ा को लेंगे और इसके ऊपर पेस्ट को अच्छा से लपेटेंगे। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। पहले से मैंने तेल को गरम करके रखा है, तो गैस का फ्लेम हाई करके इसको गरम कर लेना, उसके बाद में मीडियम लो कर देना है और एक एक नाश्ता को उठाना है और बेसन के पेस्ट में इसको लपेटना है और तेल में डालना है। तीन मिनट के बाद में जब नीचे अच्छा से सिक जाए और सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ जाए, इसके बाद में ऊपर के साइड पलट देना है।
पलटने के बाद में इसको चार से पाँच मिनट तक इसको तेल में फ्राई करना है, जब तक ये पूरी तरह से पक ना जाए, अच्छा कलर ना आ जाए, एकदम क्रिस्पी ना हो जाए। तो उलटते पलटते इसको अच्छा से पका लेना है। इसे पकाने में लगभग चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा फ्रेंड। और पकने के बाद में अब इसे तेल में से छान करके निकाल लेंगे और बाकी जो नाश्ता बची हुई है इसी तरह से तेल में फ्राई कर लेंगे। तेल में फ्राई करने के बाद में वो भी निकाल लेंगे और गैस को कर देंगे बंद। चलिए निकाल लेते हैं इसको सर्व करने के लिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, शिमला मिर्च की बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी यम्मी पकौड़ी बनकर तैयार हो गई है। आप सभी ने शिमला मिर्च की नाश्ता सब्जी बहुत बार बनाए होंगे, एक बार मेरे नए तरीक़ा से बना करके देखिए, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है खाने में। ये नाश्ता ना अपने आप में इतनी ज़्यादा टेस्टी है कि, कि चटनी की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। लेकिन आप अगर चटनी लेना चाहते हैं तो मीठा चटनी के साथ में खा सकते हैं इसको, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो कैसी लगी आज की हमारी मज़ेदार यूनिक सी शिमला मिर्च की पकौड़ी की रेसिपी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा। फिर कल मिलेंगे एक दूसरी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।